और अभी आप देखिएगा ये नीराव मोधी विजय मालिया ये भी चंद महीनों में आएंगे एलेक्शन से पहले अरे चंद महीनों में एलेक्शन से बहुत पहले हो सकता इसी फानेंशल एयर में आ जाएए और राम मंदिर लगे हाथ जब बताई रहे तो बताई दीजिए राम मंदिर तो बहुत अच्छी बात कही राम मंदिर तो बनेगा कोई पर इंसे पूछिए नहीं हम भी आई जानने चाहते हैं राम मंदिर फिर मैनिफेस्टों में रहेगा रहेगा राम मंदिर पर देखे कितना बड़ा परिवर्तन आ रहा है अब अखिलेश यादो जी न अब कहने लगे अब हम मंदिर बनाएंगे कुछ साल रुक जाइए यह सब कहेंगे हम मंदिर वहीं बनाएंगे अनजणा जी हम तो कह मंदिर है कि नहीं प्रेश्ट पूछा अब एक मिनिट सुन लिजिए सुप्रीम कोड में मुकदमा है अडवानी जी आप रथियात्रा मंदिर के लिए निकाल रहे हैं बोले कोई न्यायला मेरी आस्ता का फैसला नहीं कर सकती अडवानी और वाजपई जी आपको अच्छे लगने लगे उन्होंने का सत्ता दे दी जी मंदिर दे दूगा सत्ता दी तो कहा गडबंदन की मजबूरियां है पूर बहुमत दो हम मंदिर दे देंगे इनके गोशना पत्र में रखा पूरा बहुमत है एक शन नहीं लगता कानून लाने से विश्व हिंदू परिशत कहता है कि प्रधान मंत्री जी आर्टीकल 108 कंस्टिटिउशन आफ इंडिया जॉइन पार्लियमेंटरी सेशन बुला करके कानून बना दीजिये बगर मुखोटा लगाते हैं जनता से वोट पाना चाहते हैं इसलिए सिर्फ मंदिर के मुद्दे को जिन्दा रखना चाहते हैं योगी जी और मोदी जी सत्ता के इश्वर्य के अटंबर में ठाट से और भगवान प्रभुशी राम बेठे हैं ता आप भी भाशर देते हैं स्टैंड नहीं बताते हैं अगर ये विधयक लाते हैं कि राजी सभा में लोग सभा आप अपना विचार रखिये हमारी गलती मानिया सोधाना मुझे ये बता दीजे 30 सितंबर 2010 को जो अंतिम जज्ज्मेंट है इलाहबाद हाई कोट की लखना उखंड पीट का उसके अनुसार वहां मंदिर है पूजा अरतना चल रही आम मानते हैं कि नहीं वो मंदिर बोलिया पर और वही थीया इस में कि दूर आपको दूर रही है कि नहीं कुछ से ऐनने revenit अर्मान से अपको दूर जाएंगे इतना पीछे ले जाएंगे